Hello everyone, good morning, I hope you all are fine Today's subject English, today's topic pattern 5 लेकिन उससे पहले हम ओरल कर लेते हैं चलो, days of the week का ओरल कर लेते हैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday Sunday is the holiday मजाई आलन करने में चलो, एक बार ओर कर लेते हैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday Sunday is the holiday तो चलो, ओरल कर लेते हैं, आप हम pattern 5 लेंगे तो pattern 5 लेंगे लेकिन कोंची लाइन में की थी? Red to blue में और आज blue to blue में लेकिन उससे पहले हम सारी pattern का revision कर लेते हैं सबसे पहले कोंची लाइन की थी? Standing line, फिर sleeping line, फिर slanting line फिर दूसरी slanting line और आप जो लाइन कर रहे हैं वो कुन सी लाइन है? Aero line तो चलो, अपने दिखाती हूँ आज आप कुन सी लाइन लाइन करने वाले? Blue to blue तो blue paint joint बना देना है और beach में बना देना है और blue paint last में बना देना है तो यहां से एसे joint कर देना है फिर यहां से एसे touch कर देना है तो यह होगए यहां पेटन 5 Blue to blue तो अच्छे से एसे आपको blue line में ही slanting line बना देना है Slanting line, फिर दसरे slanting line Slanting line, फिर दसरे slanting line तो यह हमारे pattern 5 blue to blue बन गई एसे finish है चलो अब आपको textbook निकाल ली है English की pattern 5 page number 9 तो यह तो आमने learn कर लिया था red to blue वाला आज blue to blue learn करना है C dot W today's date mention करने है और यहां पे यह रो दे गए ना वो trace करने है अच्छे से trace हो जाए फिर यहां पे trace कर देना है तो चलो यहां पे blue line पे डोटे beach में और blue में तो यहां पे इसे touch कर देना है तो क्या हो गई pattern 5 slanting line slanting line दूसरे slanting line तो क्या बन गया arrow slanting line दूसरे slanting line तो चलो अपने आप बनाओ यहां पे इसे अच्छे से आपको blue line में ही बनाना है red से start करोगे तो यह क्या होगा wrong blue line में इसे arrow types बनाने है pattern चलो अच्छे से pattern 5 कम्प्लिट हो जाए textbook में फिर क्या निकालना है notebook netbook में आपने आई हो pattern 5 तक कम्प्लिट कर लिया होगा red to blue कलम ने लॉन किया था आज हम कौन से pattern लॉन करने वाल है blue to blue तो यहां पे मैंने दी है वो आपको trace करनी है ऐसे अच्छे से और अपने आप pattern 5 बनाने चलो blue line में इसे dot बना देना है एक बीच में और एक last में फिरे से joint कर देना है dot के बिना भी आप बना सकते हो blue line में ही बनाना है red से start करोगे तो क्या होगा wrong blue line में इसे अच्छे से बना लेना है चलो यह हो जाए फिर यहां पे homework में आपको एफुरिट down down pattern 5 बनानी है I hope अच्छे से pattern learn करोंगे thank you kids bye bye